हेलो फ्रेंज मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज के टिप्स में मैं आपको चेहरे के रंग को बहुत ही गोरा और बिदाग करने का एक असान सा घरेलू उपायवताने जा रही हूँ यह नुसका बहुत ही ज़्यादा एफेक्टिव है साउलेपन को दूर करने में तवचा के रंग को गोरा करने में और तवचा के दागधबो को दूर करने में लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इससे जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन यानी घंटी को जरूर क्लिक करें क्योंकि जब तक आप बेल बटन को अनी करेंगे आप मेरे नए वीडियो को नहीं देख पाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा इसलिए बेल बटन को अन जरूर कर ले तो चली शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको एक पका हुआ केला लेन के बाद आपको इसका छिलका इस तरह से हटा लेना है अब इस छिलके से अपने चेहरे को लगबद चार से पांच मिलट तक मसाज करनी है यह बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है तवचा के रंग को निखारने में इसकी इस्तेमाल से तवचा के दाग धबे भी बहुत ही जल्दी दूर होते हैं आपको इसका रिजल्ट पहली बार में ही नजर आने लगेगा इस तरह से लगबद चार से पांच मिलट तक आपको इसके छिलके से मसाज करनी है इस तरह से मसाज करने के बाद अब आपको एक प्लीन बाउल लेनी है इसमें आपको पका हुआ केला मसल करके लेना है यह मैंने पहले से केले को मसल के रखा हुआ है आपको यह केला इसमें ले लेना है केला हमारी तवचा के रंगत को बहुत ही जल्दी निखारता है साथ ही हमारी चेहरे के दाग दबो को भी दूर करता है और अगर चेहरे पर जाईया यह जुरिया है तो यह उसे भी दूर करता है यह तवचा को मौशराइज करता है आपको छाड़ूर को पीं दोनों छीजों के उच्छी तरह से मिक्स कर लेना है लिद्ध को अपने चहरे दो से लगाने है लगाने के बाद इसे आपको लगबग 20-25 मिनिट के लिए ऐसे ही लगा करके छोड़ देना है फिर आपको इसे नॉर्मल पानी से धो लेना है इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं या फिर हपते में 3-4 बार आप इसका इस्तेमाल जरूर करें यह बहुत ही जड़ा एफेक्टिव है त्वचा के रंग को निखारने में और त्वचा के दागदबे दूर करने में साथ ही त्वचा की जूरियां भी इससे दूर होती है चेरे की बारीक लाइने भी इससे दूर होती है और तवचा टाइट हो जाती है जिसे तवचा पर बहुत अच्छा सा निखा रहाता है और तवचा ग्लो करने लगता है अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में